Welcome back. In this lecture we will discuss two very important results, uh, regarding interior point and limit point, uh, in Euclidean topology and discrete topology, right? तो देखो, जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो यूक्लिडियन टोपोलॉजी है, अ, समझ सकते हो कि ये आपका यूजुअल टोपोलॉजी है जिसमें हम, अ, जो सेट्स के जो जनरल डेफिनेशंस हैं उसको हम लोग यूज़ करते हैं, राइट। तो यहाँ पे देखो बोलता है कि जो, अ, यूक्लिड interior point है, रिजल्ट क्या है, रिजल्ट है आपका वेरी इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, ये याद रखिएगा। Every interior point is limit point. Okay, कोई भी interior point क्या होता है, limit point होता है। And it is quite obvious using the definition. अगर आप interior point देखेंगे तो interior point में क्या होता है कि कोई अगर सेट है आपका, ठीक है, मान लो मेरे पास में कोई सेट है फॉर सेट ए, तो मैं कोई सेट का एलिमेंट लूँगा, ओके, सो that कि मेरे को कोई ना कोई एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो मिलना चाहिए, सच that कि ये जो नेबरहुड होगा एक्स का वो क्या होना चाहिए, वो टोटली कंटेन करना चाहिए सेट ए में। तो हमारा एक्स क्या हो जाएगा, देन हमारा एक्स हो जाएगा interior point. ओके, जैसा कि इसका नाम है उसी तरीके से डेफिनेशन भी इसका होता है कि हमको कम से कम एक नेबरहुड मिलना चाहिए उस पॉइंट का जो प्रॉपरली सेट में कंटेन करता हो। ओके, जबकि limit point के लिए क्या कंडीशन है, इसी सेट के लिए limit point कोई भी आपका रियल पॉइंट हो सकता है। ओके, सो that कि आपको कोई भी एप्सिलॉन ग्रेटर देन जीरो के लिए, for all epsilon greater than zero, इसका कोई भी जो नेबरहुड होगा x minus epsilon x plus epsilon, okay, वो क्या होना चाहिए, वो कॉन्टेंस करना चाहिए, contains infinitely many points, infinitely finitely many points of set A. बात फॉलो कर रहे हैं ना, तभी ये क्या होता है, तभी आपका limit point हो जाता है। तो इसमें कम से कम एक नेबरहुड मिलना चाहिए जो प्रॉपरली सेट में कंटेन करे। और इसमें आप कोई भी नेबरहुड लो, ठीक है, उस पॉइंट का, तो वो आपका इनफाइनाइट पॉइंट कंसिस्ट करना चाहिए, कंटेन करना चाहिए। तो अब देखो बिल्कुल क्वाइट ऑब्वियस है कि आप इसका कोई जैसे नेबरहुड है, ठीक है, तो अगर मैं, अगर मेरा कोई पॉइंट interior point है, सपोज करो मेरा कोई पॉइंट क्या है, interior point है, तो डेफिनेटली उसमें कम से कम आपके पास उसके, उसके पास कम से कम एक नेबरहुड है जो सेट में प्रॉपरली कंटेन करता है। और सेट में प्रॉपरली कंटेन करता है इसका मतलब क्या है कि वो उसका इनफाइनाइट पॉइंट रखेगा। ओके, तो अगर interior point है तो वो क्या हो जाएगा, वो डेफिनेटली उसका limit point भी हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? बट इसका कन्वर्स करेक्ट नहीं होगा, ये आपको पता है कि सारा limit point interior point नहीं होता है। ओके, तो कन्वर्स जो होता है वो need not correct, need not be true, ये भी याद रखना है। इसको आप बिल्कुल एग्जाम्पल से समझो। जैसे मान लो मैंने आपको बताया था कि अगर मैं सेट ले लेता हूँ क्या, open interval zero to one, okay, तो इसके लिए जो सेट ऑफ interior point है, सेट ऑफ interior points वो क्या होगा, तो वो भी आपका जीरो टू वन ही आता है, राइट। इसी तरीके से मान लो इसका मैं अगर निकालता हूँ set of limit point, set of limit points, तो ये क्या आ जाएगा, तो ये आ जाता है जीरो टू वन, क्योंकि जो बाउंड्री वैल्यू है जीरो और वन जो सेट में नहीं है तो वो भी limit point हो जाता है, ये मैंने आपसे बताया हुआ है। अब आप डेफिनेटली देख सकते हो कि जो जितना भी interior point है वो भी तो इसमें आता है ना, तो all this interior point set is a subset of this limit point set. Okay, इसका मतलब है कि सारा ही interior point limit point भी है। ओके, limit point में सारे ही interior point भी आ जाते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये आप क्वाइट ऑब्वियस है, आप जब भी इसको देखोगे तो पाओगे कि जो interior point होता है, ठीक है, यूक्लिडियन स्पेस में, तो वो क्या होता है, वो आपका limit point भी होता है, राइट। अब देखो, अब ये चीज़ हाँ ऑलवेज True नहीं है, ये तो आपका हो गया यूक्लिडियन topology में, लेकिन जब हम लोग बात करें discrete topology में, ओके, तो so in discrete topology every interior point may not be a limit point. Okay, क्योंकि अगर मैं discrete topology की बात करूं तो इसको हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं, इसको हम लोग डिफाइन करते हैं D D x of x या d x y is equal to zero, ठीक है, व्हेन क्या, when x is equal to y और d x y is equal to one when x not equal to y. तो discrete topology में इस तरीके से डिफाइन किया जाता है, ओके, दो पॉइंट के बीच के डिस्टेंस को। अब यहाँ पे देखो x और y के बीच में डिस्टेंस वन होगा अगर दोनों जो है आपस में इक्वल नहीं है, इस पर डिपेंड नहीं करता कि आपका y का लोकेशन कहाँ पे है, राइट। ऐसे केस में अगर मैं set of natural natural number ले लूँ, सेट ऑफ नेचुरल नंबर क्या होता है, तो ये होता है आपका वन टू थ्री फोर, राइट, ये होता है। अब इसमें मैं कोई पॉइंट ले लेता हूँ p belongs to n, okay, अगर मैं p लेता हूँ तो डेफिनेटली p कहाँ पे होगा, आप देखोगे तो इसे मान लो ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, ओके, तो समवेयर आपका कहीं पे भी p होगा, मान लेते हैं मैं कि यहाँ पे मेरा p है, ओके। अब इस p के लिए मैं एक नेबरहुड ले लेता हूँ, ठीक है, मैं एक ले लेता हूँ नेबरहुड, देखिए ये मैंने ले लिया एक नेबरहुड, ठीक है। ये जो मैंने नेबरहुड लिया है तो इसका जो रेडियस है याद रखिएगा, मैं इसका रेडियस ले लेता हूँ हाफ, वन बाई टू, ओके, मतलब कि एस पी कह सकते हो, ठीक है। एक मैं छोटा सा स्फेरिकल बॉल ले रहा हूँ यहाँ पे, ओके। इस स्फेरिकल बॉल का जो रेडियस है वो क्या है, वो आपका है वन बाई टू। तो एस पी का जो रेडियस है वो क्या है आपका, वो है आपका वन बाई टू, ओके। तो डेफिनेटली अब आप देखोगे कि ये एक क्या है, ये आपका नेबरहुड है पी का, ठीक है। This is what, this is neighbourhood of N B D of P, और ये पूरा इसी सेट में आता है क्योंकि नेचुरल नंबर का हम लोग सेट बात कर रहे हैं। तो ये क्या है, ये आपका नेचुरल नंबर के सेट में कॉन्टेन करेगा नेबरहुड ऑफ पी।
ओके, तो अब ये देखो कि नेबरहुड ऑफ पी जो है आपका इसमें कंटेन कर रहा है, और इसमें अगर हम लोग देखें ना तो डेफिनेटली जो नेबरहुड है वो जो है ओनली क्या करेगा, पी को कंटेन करेगा, इसके अलावा कोई पॉइंट को कंटेन नहीं करेगा। इसलिए कि कोई भी पॉइंट होगा तो नेचुरल नंबर का कोई भी पॉइंट क्या होता है, वन वन के गैप पे होता है। ये आपने वन बाई टू रेडियस का लिया है तो कोई भी पॉइंट अगर आप क्यू लोगे तो वो बाहर ही होगा। तो उस केस में जो डी पी क्यू है वो क्या आ जाएगा, वो आपका आएगा वन। ओके, और ये वन बाई टू से बड़ा है यानी इस स्फेयर के बाहर में आएगा, तो कोई भी पॉइंट हम लेंगे तो वो बड़ा आएगा, बाहर आएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि जो एन बी डी ऑफ पी है वो क्या करता है, वो सिर्फ एक ही पॉइंट रखेगा, कॉन्टेंस किसको, ओनली सिंगल पॉइंट, सिर्फ एक ही पॉइंट रखेगा, सिंगल पॉइंट पी। ओके, तो कह सकते हो कि ये अब क्या है, एक आपका नेबरहुड है जो यहाँ पे एग्जिस्ट कर जा रहा है, जो कि यूक्लिडियन स्पेस में एग्जिस्ट नहीं करता। अगर हम लोग वहाँ पे नेचुरल नंबर लेते हैं ना, यूक्लिडियन स्पेस में जो डिफाइन किया जाता है तो वो कैसे डिफाइन किया जाता है, तो वो आपका सिंपली डिस्टेंस फार्मूला से डिफाइन किया जाता है कि डी और X Y okay plus D of Y Z is equal to क्या हो जाता है, या ग्रेटर देन इक्वल टू होता है डी ऑफ एक्स जेड से, ठीक है। ये डिफाइन किया जाता है यूक्लिडियन स्पेस में। तो समझ लो कि सिंपल डिस्टेंस फार्मूला वहाँ पे यूज़ किया जाता है। इसका मतलब ये होता है कि अगर हम लोग वहाँ पे नेचुरल नंबर का एग्जाम्पल लेते, ठीक है, तो वहाँ पे मेरा वन टू थ्री इसी तरीके से जो नेचुरल नंबर पी है, ये सब क्या होता है, ये सब आपका आइसोलेटेड पॉइंट होता है, isolated point. So quite obvious है कि हमको पी का एक नेबरहुड मिलता है discrete topology में, ठीक है, जो क्या है, जो इनमें कंटेन करता है, राइट। और तो ये क्या हो गया आपका, ये आपका पी आपका यहाँ पे interior point हो गया, therefore P is P is interior point. तो यहाँ पे पी क्या हो जाता है आपका, interior point हो जाता है। ओके, अच्छा, अब जबकि ये देखोगे कि ये आपका limit point नहीं है, क्यों, इसलिए कि लिमिट, limit point के लिए क्या शर्त है कि आप इसका कोई भी नेबरहुड लो, फॉर ऑल नेबरहुड क्या होना चाहिए, कि इनफाइनाइटली मेनी पॉइंट रखना चाहिए, ठीक है, इनका अदर देन पी। तो इसका जो नेबरहुड है, बट इसका जो नेबरहुड है, कोई भी आप नेबरहुड लोगे, राइट, तो सारे में होना चाहिए। तो जो छोटा सा नेबरहुड ले रहे हैं, ठीक है, बस दिस नेबरहुड, ये जो एन बी डी है वन बाई टू रेडियस का, तो ये क्या है, ये not contains, not contains natural numbers, natural numbers other than P. Okay, ये पी के अलावा कोई पॉइंट नहीं रखता है, देयरफॉर ये क्या हो जाएगा, ये आपका limit point नहीं होगा using the definition, P is not limit point. Okay, तो थोड़ा सा देखो डेफिनेशन में भी फ़र्क है डिस्क्रीट वाले में। कि डिस्क्रीट वाले में limit point के लिए ये है ना कि उस पॉइंट के अलावा कम से कम एक पॉइंट भी अगर होगा वो सेट का कंटेंट करेगा तो वो क्या हो जाएगा आपका limit point हो जाएगा। जबकि यूक्लिडियन स्पेस में ये होता है कि limit point के लिए आपको ये देखना पड़ता है कि जो भी आप नेबरहुड लोगे तो वो इनफाइनाइटली मेनी पॉइंट कंटेन करना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से देख सकते हो कि यहाँ पे हम लोगों ने कैसा एग्जाम्पल देखा कि जो interior point है बट limit point नहीं है। तो आपका जो मेन जो डेफिनेशन है ना उसके हिसाब से आपको दोनों को याद रखना है, ठीक है। तो जो इंपॉर्टेंट है वो याद रखिएगा, वो यूजुअल टोपोलॉजी है। तो यूजुअल टोपोलॉजी में हमको ये याद रखना है कि हाँ ठीक है, कोई भी interior point क्या होता है, limit point होता है, ठीक है। इसको धड़ल्ले से यूज़ करेंगे ताकि एमसीक्यूज वगैरह में आपको दिक्कत ना हो। बट आपको ये सतर्क रहना है कि अगर आपको discrete topology लिख दिया है देन आपके लिए ये रिजल्ट बन जाएगा कि every interior point may not be a limit point. और इन जनरल अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है टोपोलॉजी में कि क्या is every point, is every interior point, interior point is limit point, क्या सारा ही interior point limit point होगा, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा नो। और वजह साफ है, चूँकि discrete topology में ये चीज़ एग्जिस्ट नहीं करता है, ठीक है। तो वो बहुत मुश्किल चीज़ नहीं थी, आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। काफ़ी कुछ डिस्कशन हम लोग टाइम टू टाइम ऐसा किए हैं तो ये आपको दिक्कत नहीं करेगा। आई होप आपके लिए अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नया सब्सक्राइब कीजिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.